नमस्कार आप देख रहे हैं कंचन टीवी और न्यूस जूम से आपके साथ मैं हूँ गुरफ राजपूर्ट देश में हर रोज क्रोणा संकर्मीतों का आंकडा तेजी से बढ़ता चला जा रहा है इसने 24 गंटे में भी इस आंकडे ने एक बड़ा रिकोर्ड बनाया है इसी के साथ देश में अब एक्टिम रिजो की संख्या 11,95,000 के पार पहुंच गई है आज यानी 12 प्रेल को यह आंकडा 12 लाग को पार कर जाएगा इसी के साथ बढ़ते मामलों को देखते हुए किंदस रिकार ने एक बड़ा फैस्ता लिया है कोरोना मरीजो को दिये जाने वाले इंजेक्शन रेम डैसेवीर के निर्यात पर आप किंदस रिकार ने रोक लगा दी है दरसल भारत की अलग-अलग हिस्सों से कोरोना मरीजो को दिये जाने वाले इंजेक्शन के शोटेज की खबरे आ रही थी इसे देखते हुए आपके इंदे सरकार नहीं है बड़ा फैस्ता लिया है इसी के साथ आपको बता दें कि रेम डैसे वीर इंजेक्शन को बिनाने के लिए जिस सामगरी का उप्योग किया जाता है उसके एक्सपोर्ट करने पर भी रोग लगा दी गई है देखिए क्रोणा के जो मामली लगातार बढ़ रही है इसका सबसे बड़ा कारण आप और हम सब की लापरवाही ही है मास का उप्योग नय करना दोगज की दूरी का ध्यान नय रखना तमाम ऐसे जो कारण है उसके वज़े से क्रोणा जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है इसलिए कंचन टीवे अपने दर्शकों से अपील करता है कि आप मास का उप्योग करें और दोगज की दूरी का ध्यान रखें ताकि आप अपने आपको और दूसरों को भी क्रोणा संकर्मन से बचा सकें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें हमारे पेज को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें